दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बिग ब्रेकिंग न्यूज़, चिकित्सा विभाग राजस्थान संविदा कैडर में शामिल करने के लिए चिकित्सा विभाग की एक बड़ी बैठक का आयोजन कल किया जा रहा है। और ये संविदा कैडर नियम 2022 यानी कि contractual to civil post rules 2022, उनके तहत तमाम जो चिकित्सा विभाग के कर्मचारी हैं उनको लाने की तैयारी सरकार कर रही है। और उसी के तहत कल एक बड़ी बैठक का जो आयोजन है वो किया जा रहा है। आपको बताते हैं किस तरीके से ये बैठक है, इसमें क्या कुछ होने वाला है। इसके अलावा अगर आपको संविदा सेवा नियम नहीं पता क्या है, और अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा, उसमें संविदा सेवा नियम 2022 को मैंने विस्तार से एक वीडियो के माध्यम से समझाया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों, पूरी अपडेट क्या है वो आप लोगों को बताते हैं, किस तरीके की तैयारी है और चिकित्सा विभाग का इस पर क्या कहना है। देखिए, आज का लेटर है 27 तारीख का, कहीं से कोई फेक जानकारी नहीं है। राजस्थान सरकार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन निदेशालय चिकित्सा एवं परिवार कल्याण विभाग जयपुर, बैठक सूचना आदेश क्रमांक इसमें तेईस चौवालीस दिया गया है। और इस बैठक सूचना में जो कुछ कहा गया वो आपको एक बार पढ़ के बताते हैं, फिर इसका मतलब समझाते हैं क्या है ये। तो यहाँ पर दिया गया कि Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के तहत कैडर क्रिएशन के प्रस्ताव वित्त विभाग राजस्थान सरकार को प्रस्तुत किए जाने हेतु आदेश क्रमांक बाईस सत्तावन दिनांक पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस के द्वारा कमेटी का गठन किया गया है। उक्त कमेटी की बैठक कमरा संख्या 311 तृतीय तल एनएचएम मुख्यालय स्वास्थ्य भवन में दिनांक 28 नौ 2022 को प्रातः साढ़े ग्यारह बजे आहूत की गई है, जिसमें निम्न कमेटी सदस्यों की उपस्थिति अपेक्षित है। दोस्तों देखिए, contractual to civil post rules के तहत कैडर बनाया जा रहा है, कैडर एक तरीके से तैयार किया जा रहा है और उस कैडर को तैयार करके उसके जो प्रस्ताव हैं उसमें जो भी निर्णय लिए जाने हैं, जो भी इनको फॉर्मेट एक बनाना है, वो वित्त विभाग राजस्थान सरकार को भेजा जाएगा। और उसके लिए क्या किया गया है चिकित्सा विभाग की तरफ से कि एक कमेटी का गठन किया गया है जिसमें काफ़ी सारे लोग शामिल किए हैं इन्होंने, और उस कमेटी की जो बैठक है वो कल होने जा रही है। और उस बैठक का इन्होंने एड्रेस भी बताया कि कहाँ पे होगी, स्वास्थ्य भवन कमरा नंबर 311 तृतीय तल एनएचएम मुख्यालय। इनमें ये जो बैठक है ये होने जा रही है कल साढ़े ग्यारह बजे। अब इस बैठक में जो जो अधिकारी भाग लेंगे वो यहाँ पर आठ अधिकारी हैं। परियोजना निदेशक एनएचएम जो पीडी हैं, आयुक्त चिकित्सा शिक्षा विभाग या फिर उनके प्रतिनिधि, संयुक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी Rajasthan state health insurance agency, प्रतिनिधि, निदेशक वित्त विभाग एनएचएम, निदेशक अराजपत्रित चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग। इसके अलावा हम बात करें निदेशक राजस्थान स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान सीफू, सहायक विधि परामर्श चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग, अनुभाग अधिकारी एचआर एनएचएम। तो ये आठ जो बड़े टॉप लेवल के जो अधिकारी हैं, जिसमें आप लोगों का एनएचएम का जो परियोजना निदेशक है, आयुक्त चिकित्सा शिक्षा विभाग, इसके अलावा स्टेट हेल्थ इंश्योरेंस एजेंसी के जो संयुक्त कार्यकारी अधिकारी हैं वो, निदेशक जो हैं वित्त विभाग एनएचएम के वो, निदेशक चिकित्सा विभाग राजस्थान, इसके अलावा डायरेक्टर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग सीफू यानी कि जयपुर के, सहायक विधि परामर्श अधिकारी और अनुभाग अधिकारी जो एचआर मैनेजमेंट है उनको भी यहाँ पे आमंत्रित किया गया है। और इसमें बताया गया है कि प्रतिलिपि चिकित्सा शिक्षा राजस्थान state health insurance agency agency तथा राज्य स्वास्थ्य परिवार कल्याण संस्थान के निवेदन है वह अपने संबंधित संविदा कैडर के प्रस्तावों सहित बैठक में उपस्थित होने का सौहार्द करें। ठीक है, तो इसमें इन्होंने कहा है कि चिकित्सा शिक्षा और स्टेट हेल्थ इंश्योरेंस एजेंसी और सीफू जो संस्थान है उन तीनों से कहा जा रहा है स्पेशली कि आप अपने संबंधित संविदा कैडर के जो प्रस्ताव हैं उनको ज़रूर लेकर के आए कि आप किस तरीके के प्रस्ताव इसमें रखना चाहते हैं लिखित में लेकर के। तो ये बैठक है दोस्तों कल होने जा रही है 27 तारीख, यानी आज ही का लेटर है। और इस बैठक में चिकित्सा विभाग है एनालिसिस करेगा, ये जो अधिकारी हैं, आठ जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, ये जो contractual to civil post rules 2022 हैं किस तरीके से तैयार किए जाएं, क्या प्रस्ताव जो है वित्त विभाग को भेजा जाए, ये सारे की सारी एक्सरसाइज इस बैठक में की जाएगी। इस बैठक का मतलब ये है कि कल कोई निर्णय होने की संभावना लगेगी नहीं, हो सकता आगे भी ये लोग बैठक कर सकते हैं, जैसा कि सरकारों का रहा है, बैठकें बहुत करते हैं। तो ये बैठक कल होने जा रही है। इस बैठक के बाद क्या डिसीजन आता है पब्लिक डोमेन में आया तो आप लोगों को ज़रूर मैं साझा करूंगा। इसके अलावा ये अच्छा अपडेट ये है इसमें कि इस तरीके की जो तैयारी है अगर सरकार करती है, एनएचएम, यूटीवी या अन्य जो कर्मचारी हैं अगर उनको कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में डालती है तो शायद सोने पे सुहागा होगा। कम से कम उन कर्मचारियों को जो चिकित्सा विभाग के हैं, जो उनासी सौ रुपये, तिरसठ सौ रुपये, पचपन सौ रुपये में काम कर रहे हैं, कम से कम उनका भला हो सकेगा। सरकार को चाहिए, चिकित्सा विभाग को चाहिए कि उन कर्मचारियों को अपना हक दें और कम से कम उनकी पेमेंट बढ़ाएं और contractual to civil post rules 2022 में कम से कम इनको शामिल करें। तो ये जानकारी है पूरी की पूरी। इस बैठक का मतलब ये नहीं है कि कल ही सब कुछ हो जाएगा, ये सिर्फ एक बैठक है, आपको एक सूचना दी गई है किस तरीके से चीज़ें हैं जो संविदा रूल्स बनाने की, कैडर क्रिएशन की जो है चल रही हैं। इस बैठक में जो भी ये लोग प्रस्ताव बनाएंगे। ये जाएगा फाइनेंस कमीशन राजस्थान सरकार को, वहाँ से फिर फाइनेंस कमीशन इस पे अप्रूवल करेगा। तो एक थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, 10-5 दिन के अंदर कुछ होना जाना नहीं है, लंबी प्रक्रिया हो सकती है, लेकिन जो भी हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर यस लिखें। इसके अलावा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी साझा करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। टेलीग्राम पर ज़रूर आप लोग फॉलो करें, इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तीनों जगह पर जो आईडी है RNS Education News के नाम से है, लिंक आप लोगों को मिल जाएंगे तीनों आईडीज़ के, तो वहाँ पर भी थोड़ा सा प्यार दीजिए। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।